नमस्कार प्यारे साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है MD2READER PUBLICATION। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में बात करेंगे जो Haryana Police भर्ती को लेकर एक और बड़ी अपडेट आ रही है उसके बारे में। Haryana Police कांस्टेबल भर्ती प्रकरण में एसआईटी ने बड़ा खुलासा किया है। एक और तो कर्मचारी चयन आयोग के चेयरमैन भोपाल सिंह खदरी जी, हरियाणा सरकार ये कह रही है कि भाई हम लगातार जो है भर्तियों में धांधली के आरोपी हैं उनको पकड़ रहे हैं। वहीं दूसरी ओर कर्मचारी चयन आयोग ने 85 और अन्य नए संदिग्धों की सूची भी पुलिस को सौंपी है। उसके अलावा वो डिटेल भी नहीं दे रहा है। तो पूरी खबर क्या इस वीडियो में डिटेल से बात करेंगे। अगर इंटरेस्टेड है वीडियो को देख सकते हैं और जो साथी पहली बार चैनल पर आए चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। देखिए, बड़ी बात यह है कि कर्मचारी चयन आयोग लगातार संदिग्धों की सूची Haryana Police को दे रहा है, सिर्फ उनके नाम दे रहा है, फुल डिटेल उनकी नहीं दे रहा है। ऐसा क्यों हो रहा है ये पता नहीं। जो विजय कुमार नेहरा हैं एसीपी एसआईटी पंचकुला हरियाणा, उन्होंने ये बयान दिया है, उसके बारे में बात करेंगे। पूरी खबर क्या है। देखिए साथियों, आयोग ने पुलिस को 85 अन्य संदिग्ध लोगों की सूची सौंपी है। अभी पुलिस उसे लेकर जांच कर रही है, जरूरत पड़ी तो इस मामले में भी एफआईआर दर्ज की जाएगी। अभी तक आयोग ने एसआईटी को रिकॉर्ड नहीं दिया, इसे लेकर पुलिस आयोग को रिमाइंडर भी दे चुका है। मामले में रिकॉर्ड उपलब्ध न होने के कारण कई आरोपियों को जमानत भी मिल चुकी है। हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग एसआईटी को जांच में नहीं कर रहा सहयोग। हिसार जेल में बंद रामफल से 2 फरवरी को एसआईटी पूछताछ करेगी। Haryana Police कांस्टेबल भर्ती प्रकरण से जुड़े संदिग्धों की फहरिस्त दिन प्रतिदिन लंबी होती जा रही है। अब कर्मचारी चयन आयोग ने 85 अन्य संदिग्ध लोगों की सूची पुलिस को सौंपी। एसआईटी ने आयोग की सूची पर जांच शुरू कर दी है। इनमें हिसार, सोनीपत, झज्जर, भिवानी, चरखी दादरी सहित अन्य जिलों के संदिग्ध शामिल। अभी सूची में शामिल नए और पुराने लोगों की पहचान को लेकर मिलान किया जा रहा है। अगर जरूरत पड़ी तो एसआईटी से लेकर नया मुकदमा भी दर्ज करेगी। अभी तक पंचकूला पुलिस भर्ती प्रकरण को लेकर 5 अलग अलग केस दर्ज कर चुकी है। आयोग ने एसआईटी को नहीं सौंपा रिकॉर्ड, आरोपियों को मिल रही जमानत। Haryana Police कांस्टेबल भर्ती प्रकरण में सबसे ज़्यादा चौंकाने वाली बात यह है कि एसआईटी पहले ही दिन से हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग से संदिग्ध आरोपियों से जुड़ा रिकॉर्ड मांग रही है। इसे लेकर जांच टीम रिकॉर्ड मांग रही है, लेकिन इसे लेकर जांच टीम आयोग को लिखित और मौखिक तौर पर भी कह चुका, कई कई बार रिमाइंडर भी दिया जा चुका है। यही नहीं, खुद एसीपी विजय कुमार नेहरा कई बार आयोग से संपर्क कर चुके हैं। बावजूद इसके अभी तक आयोग ने एसआईटी को रिकॉर्ड नहीं दिया, जिसके चलते एक के बाद एक करके करीब 14-15 आरोपियों को कोर्ट से जमानत मिल चुकी है। 2 फरवरी को रामफल से एसआईटी पूछताछ करेगी, उसके बाद पता चलता है ये गिरोह कितना बड़ा होता है और कौन कौन इसमें पकड़ा जाता। परीक्षा दे परीक्षा तो दे रहे हैं नकली कैंडिडेट और रेस लगा रहे असली। एसआईटी की जांच में एक ऐसा भी किस्सा सामने आया कि असल अभ्यर्थी की जगह नकली अभ्यर्थी ने परीक्षा दी। उसके बाद जब दौड़ हुई तो असली अभ्यर्थी पहुंच गया, उसने बायोमेट्रिक लगाने के बाद दौड़ में भाग लिया। अब यह कैसे संभव हुआ, इसका खुलासा तभी हो पाएगा जब आयोग एसआईटी को जांच में सहयोग करेगा। तो फ्रेंड्स, कहीं ना कहीं एचएसएससी के खुद के सिस्टम में भी मैं कह सकता हूँ खामियां हैं, कमियां हैं, जिस वजह से ये चीज़ें डिले हो रही हैं। आपकी इसके बारे में क्या राय कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें। आज के इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, धन्यवाद।